हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप अच्छे होंगे। तो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है नरेन और आप देख रहे हो हमारा यूट्यूब चैनल Sonia Fishing। तो दोस्तों यदि आप हमारी वीडियो पर नए हैं तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें हमारे चैनल को। ये देख पा रहे हो आप जो है दोस्तों, हम केचवा निकाल रहे हैं। आज केचुए से शिकार करेंगे नदी के अंदर। तो नदी के अंदर जो जिस मछली का शिकार करने के लिए आए हैं वो है कॉमन क्राप। सबसे पहले आपको पहचान होना चाहिए। ये देखिए मैं दिखा रहा हूँ आपको कॉमन क्राप मछली। जो कॉमन क्राप मछली होती है वो इस प्रकार से होती है दोस्तों। और कॉमन क्राप की जैसी और सारी बहुत सारी मछली होती हैं, लेकिन आप जो है कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों। आपको पहचान आना हो चाहिए कि यहाँ पर इस तालाब में या नदी में या ड्रेन में <clears throat> या डैम में कौन सी मछली है। यदि आपको ये पहचान हो गई कि डैम में या नदी में कौन सी मछली है तो उसके हिसाब से आप चारा लेकर जाएं दोस्तों, तब हंड्रेड परसेंट जो है दोस्तों आप उसका शिकार कर पाओगे। सबसे पहले तो जो कॉमन क्राप मछली है दोस्तों, आप उसकी पहचान कर लीजिएगा। इसका मुंह थोड़ा बड़ा होता है और मछलियों से अलावा, जैसे कतला मछली है, रोहू मछली, उससे थोड़ा बड़ा मुंह होता है इसका। और रोहू कतला जो मछली होती है दोस्तों वो आ, मतलब जो है ज़्यादा केचुए को नहीं पकड़ती हैं। और आप ये देख पा रहे हो ये कॉमन क्राप मछली केचुए को पकड़ती है दोस्तों, इसलिए हम केचुए निकाल रहे थे इसके लिए। ये आप ध्यान से पहचान लीजिएगा इसको। ये जो है दोस्तों केचुए को ही पकड़ती है और जो नदी के किनारे या तालाब के किनारे या बदरों के किनारे जो छोटे-छोटे कीट घूमते रहते हैं उनको ये खाती है दोस्तों। और पसंदीदा भोजन होता है इसका, बहुत ज़बरदस्त तरीके से ये केचुए को पकड़ती है। एक बार आप डाल के देखिएगा, वहाँ पर जाते ही मतलब केचुए की इसकी स्मेल ऐसी होती है तो ये एकदम से झटपती है दोस्तों ये केचुए पे। तो केचुआ इसका जो मन पसंदीदा भोजन है दोस्तों, उसको लगा करके आप इसको कैच कर सकते हैं, पकड़ सकते हैं, इसका शिकार कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये देख लिए मुँह मुँह इसका है, काफ़ी बड़ा मुंह होता है दोस्तों और मछलियों के अलावा। लेकिन आप केचुए के अलावा दूसरा चारा भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो इस पर इसे प्रकार का जो है आप चारा बना सकते हैं इसका। कॉमन क्राप के लिए अलग अलग जगह अलग अलग नाम दिया गया है इसका दोस्तों। इसको एशियन फिश भी बोला जाता है, हमारे यहाँ पर कॉमन क्राप भी बोला जाता है। आपके वहाँ पर क्या बोला जाता है मुझे नहीं पता, लेकिन आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख करके बताइएगा। कॉमन क्रैप मछली केचुए को ज़्यादा खाती है और यदि आपके पास केचुआ नहीं है तो किस प्रकार से हम इसको पकड़ सकते हैं, इसका शिकार कर सकते हैं, वो आज मैं आपको ये ट्रिक बताने जा रहा हूँ दोस्तों। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे चैनल को। इससे जुड़ी हम दोस्तों मछलियों से जुड़ी बहुत सारी वीडियो लेकर आते रहते हैं और आपकी हेल्प भी करते हैं। चारे भी हैं बहुत सारे हमारे बनाए हुए। तो दोस्तों हम इस्तेमाल करते हैं पहले, फिर आपके लिए वीडियो बना के लेके आते हैं। तो यदि नहीं है तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं दोस्तों। कॉमन क्राप के लिए दोस्तों बेस्ट जो चारा है, यदि आपके पास केचुआ है तो मस्ट बेटर है। यदि केचुआ नहीं है, मान लिया जाए आपके पास दो तीन ही केचुए हैं और शिकार ज़्यादा करना है आपको, तो एक काम कर कीजिएगा दोस्तों, आपको उन केचुओं को हुक में नहीं डालना है। आप उन केचुओं को अच्छे से थोड़ी मिट्टी ले लीजिएगा, वहाँ दा, दो दाने नुमा मिट्टी होती है, वो मिट्टी उठाइएगा वहाँ से, और तीन चार केचुए जो वहाँ आपके पास है वो, और थोड़ा आटा जो होता है दोस्तों, आटो आटे में मिक्स कर लेना उन केचुओं को। जो केचुए आपके पास है आटे में अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा, उनको अच्छे से भोर लीजिएगा, बिल्कुल दानेदार, और थोड़ा पानी डाल करके, थोड़ा हाँ ज़्यादा नहीं दोस्तों, अच्छे से चारे को अपना टाइट चारा बनाइएगा। और फिर देखिएगा आप वहाँ पर जो है ये अपने हुक में लगा करके उस चारे को डालिएगा। कॉमन क्रैब मछली एकदम से अट्रैक्ट अट्रैक्ट होती है दोस्तों वहाँ पे। यदि आपके पास केचुआ बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, तो आप एक काम कीजिएगा दोस्तों, आप या तो मैदा लीजिएगा, मैदा भी नहीं है तो आप आटा ले लीजिएगा। आटा लेने के बाद जो रिफाइंड तेल होता है घर में मिल जाता है, जो हम सब्जी बनाते हैं जिससे रिफाइंड तेल बोलते हैं जिसको, <clears throat> दो तीन बूंद, तीन बूंद आप आटे में डालिएगा दोस्तों। आटे में डाल करके उसको ऐसे टाइट कर लीजिएगा और ताकि वो हुक में लाने के लायक हो। यदि यदि आपके पास ऑयल नहीं है, मान लिया जाए आपके पास रिफाइंड तेल नहीं है, तो आप सरसों का जो तेल होता है हमारे घर में, जो खल का तेल होता है, जो सरसों का तेल बोलते हैं हम, वो चार पांच बूंदे मिला लीजिएगा दोस्तों। <clears throat> हम घर में यूज करते हैं, अपने बालों को में भी लगाते हैं, उसका यूज कीजिएगा दोस्तों। और यदि तेल नहीं है, कोई ऑयल नहीं है, तो आप सोयाबीन को जानते हैं दोस्तों, आप सोयाबीन ले लीजिएगा, तीन पीस ले लीजिएगा एक कप में, एक कप में तीन सोयाबीन ले लीजिएगा, उसको अच्छे से आटे की तरह पीस लीजिएगा सोयाबीन को। और सोयाबीन को पीस करने के बाद आटे में मिला लीजिएगा। और आटा ऐसा करना है दोस्तों आपको थोड़ा टाइट हो, ताकि आपके हुक से वो चलते पानी में ना निकले। उसमें लगाइएगा और फिर शिकार कीजिएगा दोस्तों, देखिए आपका शिकार होता है या नहीं। ठीक है दोस्तों। और दूसरी बात ये दोस्तों, एक ऐसी मछली है जो कम ऑक्सीजन में भी जीवित रह सकती है। ये जो अपना खेत से जो नदी में पानी आता है, वहाँ पर जो दाना होता है या मतलब जो भी खेत से जो चारा बह करके आता है उसको भी ये खाती है दोस्तों। लेकिन ज़्यादातर पसंदीदा जो कि नदी के किनारे, तालाब के किनारे जो कीट होते हैं छोटे-छोटे, उसको ये खाती है दोस्तों। और केचुआ तो इसका बहुत मन पसंदीदा भोजन है दोस्तों। आप केचुआ लगा कर इसको आसानी से पकड़ सकते हैं, बिल्कुल आजमाइश के देखिएगा दोस्तों। हमने आजमाइश के देखा, पकड़ा भी है, कई बार पकड़ा है दोस्तों, और बड़ा अच्छे से कई सारी मछलियाँ पकड़ी हैं। मतलब कम हमारे पास चारा कम था, लेकिन फिर भी मतलब ज़्यादा पकड़ा है हमने इसको। और हम इसलिए बताते हैं आपको ताकि आप भी इसको पकड़ सकें। ये पहचान कर लीजिएगा, ये देख रहे हैं आप, इस प्रकार की मछली होती है कॉमन क्राप।
कॉमन क्राप <clears throat> मछली को पकड़ने के लिए कई मैं दो तीन चारे बताए हैं मैंने, वो इस्तेमाल कीजिएगा दोस्तों, आप आसानी से उसको पकड़ पाएंगे, ठीक है। और यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में भी फैलाएं दोस्तों, ताकि वो भी जान पाएँ इस मछली को पकड़ने का जो राज है, जो तरीका है, जो ट्रिक है, वो भी समझ पाएँ दोस्तों। आप ये देख पा रहे हैं, मैं दिखा रहा हूँ आसानी से, ये है कॉमन क्राप दोस्त। कॉमन क्राप का मुँह <clears throat> और ये धुंधले पानी में भी, नदी में जैसे गादला पानी आया हो उसमें भी रहती है। तो I hope आप समझ पाए होंगे। Thank you so much दोस्तों।